हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल टेट फैक्ट में। हमारे पिछले वीडियो में हमने आपको हिंदी व्याकरण के तहत भाग एक और भाग दो में स्वर, व्यंजन और वर्ण विचार के बारे में बताया था। हमारे आज के वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं वर्णों के उच्चारण स्थान के बारे में, जिससे प्रायः सीटेट और यूपीटेट से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो दोस्तों आइए हम शुरू करते हैं अपना वीडियो। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा और हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट्स करना न भूलिएगा। और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि अपकमिंग वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो आइए शुरू करते हैं हम आज का अपना वीडियो, वर्णों के उच्चारण स्थान। तो इसमें पहला वर्ण है हमारा ह। ह का उच्चारण स्थान है स्वर यंत्र और उसकी वर्ण ध्वनि का नाम है अली जिह्वा। वर्ण व, व का उच्चारण स्थान है दंत और ओष्ठ से ये बोला जाता है और इसकी जो वर्ण ध्वनि का नाम है वो है दंतोष्ठ है। अ और क वर्ग, क वर्ग का मतलब है क, ख, ग, घ। इसका उच्चारण स्थान होता है कंठ, कोमल तालु से ये बोला जाता है और इसकी वर्ण ध्वनि का नाम है कंठ है। वह कहीं कहीं पर विसर्ग का भी इस्तेमाल होता है। छोटी ई, बड़ी ई, च वर्ग। च वर्ग का मतलब है च, छ, ज, झ और य, श। इसका उच्चारण स्थान है तालु और इसकी वर्ण ध्वनि का नाम है तालव्य। री, ट वर्ग। ट वर्ग का मतलब ट, ठ, ड, ढ और र, श। इसका उच्चारण स्थान है मूर्धा और इसकी वर्ण ध्वनि का नाम है मूर्धन्य। ऋ, त वर्ग और ल, स, इनका जो उच्चारण स्थान होता है ये दंत से बोले जाते हैं और इसकी जो वर्ण ध्वनि है उसका नाम है दंतय। छोटा उ, बड़ा उ और प वर्ग, इनका जो उच्चारण स्थान होता है वो ओठ से बोला जाता है, ओष्ठ, और इसकी जो वर्ण ध्वनि का नाम है वो है ओष्ठय। अंग, अंग, इय, अड़, न, म, इसका उच्चारण स्थान है नासिका और वर्ण ध्वनि का नाम है नासिक्य।
छोटा ए और बड़ा ए, यानी कि ए ऐ। उच्चारण स्थान है कंठ, तालु, कंठ, यानी कंठ और तालु की सहायता से बोले जाते हैं और इसकी वर्ण ध्वनि का नाम है तालव्य। ओ औ, इसका उच्चारण स्थान है कंठ, ओष्ठ, यानी कंठ और ओष्ठ की सहायता से बोले जाते हैं और इसकी वर्ण ध्वनि का नाम है कंठोष्ठ। तो दोस्तों, वर्णों के उच्चारण स्थान में आपको जो यूपी टेट और सी टेट में जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो उच्चारण स्थानों के नाम या उनकी वर्ण ध्वनियों का नाम पूछ लिया जाता है और आपको प्रश्न में वर्ण दिए होते हैं। तो दोस्तों, आपको हमारा आज का वीडियो कैसा लगा? हमारे वीडियो को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और कमेंट्स करना मत भूलिएगा, ताकि हम आपके लिए नए नए वीडियो ला सकें। कमेंट बॉक्स में अपना सुधार और सुझाव जरूर दें और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।